हेलो दोस्तो, email service का इस्तेमाल तो हमें से लगबग सभी लोग करते हैं, कभी न कभी है हमें email message कही न कहीं send करने की जरुष पढ़ती है तो तो कभी-कभी हमें जरौद पढ़ती है कि हम किसी को message send करें लेकिन हम चाहते हैं कि जैसे ही वो message receive हो और अगला उसको read कर ले पढ़ ले उसके बाद वो message destroy हो जाए यानि कुल मिलाके मैं आपसे कहना चाहते हूं कि कभी-कभी हमें जरौद होती है कभी-कभी requirement हमारी होती है कि हम self-destructive message send करना चाहते हैं यानि हम message send करना चाहते हैं और यह भी चाहते हैं साथ ही साथ कि जैसे ही receiver या recipient हमारा message read कर ले वो message वहीं से destroy हो जाए यानि future में उसका कोई proof उसके पास न रहे तो दोस्तो मैं आपको यही method यही trick बताने वाला हूं कि कैसे हम self-destructive message या email send करें किसी को बहुत ही simple सी trick है दोस्तो आपको कुछ नहीं करना है simply आपको एक website open करने ही जिसका नाम है private note.com ध्यान रखिए दोस्तो private note.com similar एक website और है जो fishing website है जिसका नाम है private note.com ध्यान रखिए यह fishing website है यह आपका data hack भी कर सकती है इसके बारे में ज्यादा बात नहीं करें बद आपको remind कर आ रहा हूं कि इस website हमें नहीं जाना है हमें जाना है private note.com पे दोस्तों हम अपने ब्रावजर में open करते हैं private note.com यह उसका homepage हमारे सामने आ गया दोस्तों देखिए जो भी message आपको लिखना आप यहाँ पे message type कर दिये आपको जो भी x y is message लिखना message लिख दिये दोस्तों अब देखिए यहाँ पर है create note जो भी एक note create हो जाएगा उसका link create हो जाएगा दोस्तों यह है link यही link हमें mail कर देना है जिसे हम email में इसे send करना चाहते हैं हम यहाँ से link को select कर सकते हैं यहीं से directly हमारे browser में mail account login ने तुम सीधे यहाँ से email भी कर सकते हैं दोस्तों मैंने इस link को copy कर लिया अब मैं open करता हूँ अपना mail account compose mail पर चलता हूँ और हमने send कर दिया ansar.mat at gmail.com subject हमने दी दिया just for fun और यह link दोस्तों हमने यहाँ पर message box में हमने यही link paste कर दिया और मैंने message को send कर दिया अब देखिए message हमारे दोस्तों जा चुका है अब मैं email id open करता हूँ ansar.mat वाली अब देखिए वहाँ पर हमारे incoming message के list में यह message आया होगा जो हमने aspire i.t expert के माद्रम से भेजा हुआ है देखिए aspire i.t expert email आया है इस mail को दोस्तों मैं open करता हूँ यहां पर देखिए दोस्तों वह link यहां पर आया हुआ है जो मैंने prime note के माद्रम से भेजा हुआ है हमने इस link पर click किया और जब ही मैंने message भेजा हुआ था दोस्तों देखिए यहां पर क्या आ रहा है read and destroy यानि यह notification यह message हमें दे रहा है read and destroy यानि जैसे ही हम read करेंगे यह message destroy हो जाएगा यहां पर yes कर देंगे तो हमें message show हो जाएगा और no not now करेंगे तो यह message यहीं पर अभी रहेगा यानि जब तक message read नहीं कर लिया जाएगा वो destroy नहीं होगा तो फिलाल हम यहां पर yes करते हैं yes show me the note इस पर मैंने क्लिक कर दिया दोस्तों देखिए यहां पर आ गया जो मैंने message type किया था hello dear it is just for training purpose नहीं कुल मिलाके मैंने message को या email को read कर लिया है अब इसको दोस्तों मैं close कर देता हूं again जब मैं अपने mailbox में आता हूं और same message को दुबारा open करता हूं और इस link को मैं दुबारा use open करने की कोशिश करता हूं देखिए क्या message आता है दोस्तों not destroyed जो भी email send किया था मैंने जैसे ही वह पढ़ लिया गया वह destroy हो गया दोस्तों thank you